एक इंट्रेस्टिंग पॉस्टन है मोशन का जोसब जॉग्स फ्रॉम वन एंड ए तो अधर एंड बी ऑफ ए सिट्रेट 300 मीटर रोड जो है वो जॉग करता है यानि कि मूग करता है एक सिट्रेट रोड में जिस रोड की डिस्टन जो है वह है 300 मीटर तो जॉग्सब एसे बी तक पहुंचता है यानि कि इस तक बी तक और वтесь कितने करता है एक्टने टॉट उट समय है और सित्यूम इसक रोड में यानकिक करके तक वापस आता यह वो सी तक वापस आता है उसी रोसी हीन लगता है कि इसे लगता है झाली कि तो पहले ए से बी तक जोसफ चलता है जॉग करता 300 meters distance है और time लगता है 2 minutes and 50 seconds अब वापस B से turn करता है और इसी direction में वापस जाता है opposite direction में और C तक पहुचता है C तक पहुचने में वह खाली 1 minute इसका time use होता है ठीक है अब हमें क्या करना है यहां पर calculate क्या करना है हाँ जब हो C तक पहुचता है तो उसे यहां तक पहुचने में यहां तक वो distance cover करता है 100 meters 100 meters ठीक है तो A से B तक 300 meters B से C तक 100 meters और time कितना लगता है time लगता है 1 minute तो हमें यहां पर क्या find करना है हमें 2 important findings यहां पर अबजर करनी है पहला हमें average speed and average velocity निकालनी है average speed and average velocity between A and B जब A से B तक hora जाता है जौकरता है तो उसकी average speed क्या होती है और average velocity क्या होती है वो निकालना है दूसरा जब B से C तक वापस jaw करता है 100 meters वोन मिनट में वो जौक करता है तो यहां से यहां तक कितनी average तक सबस्क्राइब तक हम पहले देखेंगे तक जो सब्सक्राइब तक तो टोटल कितना टाइम लगाता है जो करने में सो टोटल टाइम तोटल-टाइंज टीकन टोटल कितना टाइम लगता है टोटल टाइम लगता है तू मिनेट्स & फिप्टी सेकंड्स इसा हम सट में करेंगे वो है 120 seconds plus 50 seconds तो यह total होता है 170 seconds तो जो सब जो है A से B तक जाने में 170 seconds लगाता है ठीक है अब total distance कितना cover करता है so total distance जो की question में दिया गया है total distance 300 meters ठीक है so total time 170 seconds और total distance 300 meters अब हमें क्या निकाला है सबसे पहले हम average speed निकालेंगे average speed average speed from A से B तक average speed निकालेंगे we know that average speed is equal to distance total distance traveled total distance traveled divided by total time taken total time taken every speed but I have every speed you formula I think it's a big formula distance by time so I basically formula total distance covered divided by total time taken or total distance kitna 300 meters or total time can I look out 170 seconds or 300 divided by 170 वो है 1.76 meters per second so A से B तक जो average speed है वो है 1.76 meters per second अब हम देखेंगे average average velocity average velocity जो होता है वो ता है बराबर displacement displacement divided by time displacement divided by time is some average velocity निकालते हैं displacement कितना है क्योंकि road is straight है तो A से B तक जो distance है वो 300 meters है तो displacement भी 300 meters है क्योंकि road is straight है so displacement is also 300 meters है तो 300 meters है displacement divided by time कितना लगा time 170 seconds लगा so 300 divided by 170 वो अगैं 1.76 meters निकला तो displacement अब second bottom calculate करेंगे from A to C A से C तक A से C तक कितना distance cover होता है और कितनी displacement होती है तो A से C तक हम देखेंगे पहले total time total कितना time लगता है total time A से C तक तो पहले जो सब जो है वो A से B तक आता है एक है A से B तक जब जो सब आता है तो इसने यहां पे इसने 170 seconds use कि A से B तक आने में 170 seconds ठीक है अब B से C तक वापस आने में उसने 60 seconds यहनेके एक minute फिर से यूज किया तो यहां से यहां तक पहले 70 seconds होते हैं A से B तक 170 seconds होते हैं B से C तक वापस 160 seconds होते हैं तो total कितना time लगा total लगा 170 plus 60, that is 400 170 plus 60 that is 230 seconds ठीक है हाँ 230 seconds so total time यहां पर कितना लगा 230 seconds 230 seconds ठीक है एसे सी तक अब हम देखेंगे total distance covered total distance covered so a से सी तक a से सी तक कितनी distance cover करता है जो सब पहले a से b तक जो सब ने 300 meters cover किये a से a से b तक उसने 300 meters cover किये और फिर उसके बाद b से c तक उसने 100 meters cover किया that means total जो distance है वो 400 meters है a से b तक 300 b से c तक 100 that means total distance जो है वह 400 meters 400 meters ठीक है अब हम यहां पर क्या निकालते हैं अब हम यहां पर देखते हैं every speed जो में निकालना है every speed कितनी होती है every speed every speed is equal to total distance traveled जैसे कि हमने पहले निकाला total distance traveled divided by total time taken divided by total time taken so total distance कितना है जो मने अल्यदी कल्कुलेट किया total distance 400 meters और total time कितना लगा 230 seconds that means 400 divided by 230 seconds we have 1.74 meters per second so average speed यहां पर निकाला 1.74 meters per second अब हम यहां पर निकालेंगे average velocity average velocity वो बरावर होता है displacement divided by time अब यहां भी समझना है कि displacement कितना है यहां से यहां तक पहले displacement था 300 meters लेकिन अब Joseph वापस इसी direction में आ गया अब Joseph ने C तक 100 meters travel किया तो यहां से यहां तक था 300 अब वापस 100 meters सब्सक्राइब किया यहां पर यहां पर निकाली 200 meters होता है ठीक है सब्सक्राइब काली 200 meters है so 200 divided by time कितना लगा time again to 30 seconds लगा पहले यहां से यहां तक Joseph ने time travel किया था 170 seconds फिर वापस 60 seconds that means 200 and so that means 230 seconds so 200 divided by 230 seconds which is equal to 0.87 meters per second 0.87 meters per second so a say b that the average speed of 1.76 meters per second the average velocity of 1.76 meter 1.76 meters a say c that the average speed of 1.74 meters per second what average velocity of displacement divided by time who has 0.87 meters sorry 0.87 meters per second thank you